Hello friends, welcome to VUSport match preview. और इस video में हम प्रीव्यू करेंगे the mega clash of the Premier League जो कि खेला जाएगा between Newcastle United and Arsenal के बीच में। फ्रेंड्स, ये एक काफ़ी एक्साइटिंग मैचअप होगा between two of the top most quality teams जो कि इस समय है Premier League में। न्यूकासल जैसा कि आप जानते हैं लास्ट सीजन से उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट किए। इनफैक्ट लास्ट सीजन उनका बहुत अच्छा गया था, वो यूसीएल के लिए भी क्वालिफाई करे थे एंड इस सीज़न भी उन्होंने अब तक डिसेंट स्टार्ट किया। हालांकि उनके अभी रिसेंट के मैचेस में थोड़े से सेटबैक लगे हैं, but still they are a very well poised team. तो वहीं Arsenal की बात करें तो इस साल भी वो लोग टाइटल कंटेंडर्स में है। इस समय सेकेंड नंबर पे हैं पॉइंट्स टेबल में, दस मैचेस में चौबीस पॉइंट है, तेईस गोल स्कोर किए हैं और आठ गोल्स इन्होंने कंसीड करे हैं अब तक टेन मैचेस में। अटैक बहुत ही अच्छा है, डिफेंस भी इनका अच्छा है। तो वहीं न्यूकासल इस समय सिक्स पोजीशन पे, अगर आज वो जीतते हैं तो उन ट्वेंटी पॉइंट्स पर रहेंगे। कोई मैसिव चेंज नहीं आएगा उनके पोजीशन में, बट उनके लिए जीतना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। उनका लास्ट पांच मैचेस में फॉर्म Arsenal जैसा ही रहा है, three wins and two draws, same goes for Arsenal as well. Newcastle ने छब्बीस गोल स्कोर किए हैं अब तक, which is most in the league with Aston Villa, and उन्होंने ग्यारह गोल कंसीड किए हैं। तो आप देख सकते हैं कि न्यूकासल का डिफेंस तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और उसके साथ ही अगर हम अटैक की बात करें तो वो भी इनका बहुत अच्छा है। इनफैक्ट लास्ट वीक जो ई एफ एल कप हुआ था उनके राउंड ऑफ सिक्सटीन में न्यूकासल ने अपनी सेकेंड टीम खिलाई थी और मैनचेस्टर यूनाइटेड को थ्री नील हराया था। हालांकि फ्रेंड्स हम ये भी जानते हैं कि मैनचेस्टर यूनाइटेड इस समय किस पोजीशन में हो, उसे बड़ी टीम नहीं कहा जा सकता। तो वहीं Premier League में उसके पहले वाले मैच में वुल्स से उन्होंने टू टू ड्रॉ पिकअप करा था, जो कि उनके लिए थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग होगा। हालांकि वो इस मैच में काफ़ी एग्जॉस्टेड लग रहे थे because of the Champions League fixture, and उनका नेक्स्ट वीक भी एक चैंपियंस लीग fixture है अगेंस्ट बोरुसिया डॉर्टमुंड। तो आपको ये ध्यान में रख के चलनी होगी बात कि कई सारे प्लेयर्स हैं वो रेस्ट हो सकते हैं या हाफ टाइम पे सब्सटीट्यूट हो सकते हैं। And same applies for Arsenal as well, क्योंकि उनका भी नेक्स्ट वीक में चैंपियंस लीग fixture है। तो इस video में हम देखेंगे VUSport का बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन, आपको देंगे कुछ important tips from small league and grand league point of view जो आपको आपकी टीम्स बनाने में हेल्प करेगा। इसके साथ ही फ्रेंड्स फुटबॉल के साथ अगर आपको क्रिकेट की भी टीम्स देखनी है और बाकी सारी फैंटेसी टीम्स चाहिए तो आप जा सकते हैं VUSport App पर, उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको टीम्स देखने में दिक्कत आ रही है, परेशानी आ रही है, तो आप we credits का यूज़ कर सकते हैं। We credits का यूज़ करके आप टीम कैसे देख सकते हैं, ये चलिए जानते हैं in a very short video.
VUSport की ऐप पर फुटबॉल मैचेस की फैंटेसी 11 देखने के दो तरीके हैं। नंबर वन, होम पेज पर मैचेस पर क्लिक कीजिए। अपकमिंग में जिस फुटबॉल मैच का फैंटेसी 11 आपको देखना है उस पर क्लिक कीजिए। दोनों टीम्स की लाइनअप्स आने के बाद आपको दो प्लान्स दिखेंगे, view plans and unlock this match. अगर आपको इस मैच का फैंटेसी 11 देखना है तो आप पांच वी क्रेडिट्स यूज करके देख सकते हैं। ना सिर्फ फैंटेसी 11 बल्कि VUSport Football tips भी आपको मिलेंगे सेम फाइव वी क्रेडिट्स पे। फैंटेसी प्रीव्यू वैसे भी फ्री है हर मैच के साथ। व्यू प्लान्स पर क्लिक करेंगे तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं which can be monthly, yearly और लाइफ टाइम। दूसरा तरीका है आप होम पेज पर डायरेक्टली फैंटेसी 11 पर क्लिक कीजिए एंड जिन मैचेस के लाइनअप्स आ गए हैं वो आपको अपकमिंग में दिख जाएंगे। जिस फुटबॉल मैच का फैंटेसी 11 देखना है उस पर क्लिक कीजिए, आपको फिर से दिखेंगे दो ऑप्शंस। आप पांच वी क्रेडिट्स यूज करके फैंटेसी 11 देख सकते हैं।
वैसे भी आपके first five teams are on us. Come explore now.
तो फ्रेंड्स, अब आपने देख लिया है कि कैसे हम टीम्स देखते हैं on the VUSport app, तो go and check out the app now. अब चलिए फ्रेंड्स, हम लोग सीधे चलते हैं अपने बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन पर for the Premier League match जो कि खेला जाएगा between Newcastle and Arsenal. Friends, although ये मैच होगा सेंट जेम्स पार्क में, न्यूकासल के होम पे, जहाँ पे एटमॉस्फेयर काफ़ी इंटिमिडेटिंग होता है, काफ़ी अच्छा होता है, बट स्टिल हमें लगता है कि आर्सेनल स्लाइटली बेटर है बिकॉज उनके स्क्वाड में जो इंजरी इश्यूज है वो इतने ज़्यादा ग्रेवेंट नहीं है as compare to Newcastle. Newcastle इस समय काफ़ी ज़्यादा इंजरी क्राइसिस से जूझ रही है। आइसैक इस समय बाहर चल रहे हैं, हार्वी बार्न्स इस समय बाहर है, ऑल्दो हार्वी बार्न्स रिसेंटली स्टार्ट नहीं कर रहे थे, सांद्रो टोनाली नहीं है, तो इनके जो स्क्वाड डेप्थ की बात अगर हम करते हैं फ्रेंड्स, वो उस क्वालिटी की नहीं है जो इस समय आर्सेनल की है। और आप जानते हैं कि यूसीएल का फिक्सर है, यूसीएल में अभी वो डॉर्टमंड से हार गए थे और फिर से उन्हें डॉर्टमंड से खेलना है, तो वो अपने प्लेयर्स को, और अर्ली किक ऑफ भी है, तो वो अपने प्लेयर्स को ज़रूर फ्रेश रखना चाहेंगे। इसलिए हमने आर्सेनल को बैक किया फ्रेंड्स इस मैच में। वी फील कि दोनों टीम्स इस मैच में स्कोर कर सकती हैं and we are backing a two one sort of Arsenal win इस मैच में। गोलकीपर हमने निक पोप को लिया। ये मैच आइदर साइड जा सकता है फ्रेंड्स, तो अगर आपको लगता है न्यूकासल अच्छा करेगी तो आप न्यूकासल को भी बैक कर सकते हैं। निक पोप हमने गोलकीपर लिया है, it's a very very close call. हमें लगता है कि निक पोप का ज़्यादा सेव्स करने पड़ सकते हैं बिकॉज आर्सेनल के अटैक में न्यूकासल से ज़्यादा क्वालिटी है, इस वजह से निक पोप को आज काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा। बट वी डोंट माइंड अगर आप अपनी टीम में डेविड राय को भी कंसिडर कर सकते हो, उनका लॉन्ग रेंज डिस्ट्रीब्यूशन, पासिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, वो भी आज प्रॉपरली टेस्ट हो सकते हैं। तो दोनों गोलकीपर्स आपके लिए टीम के लिए अच्छे ऑप्शन होंगे। We have gone for Nick Pope as the safe option. अगर हम थ्री मैन डिफेंस की बात करें तो हमारे फर्स्ट चॉइस रहेंगे कीरन ट्रिपियर। फ्रेंड्स, ये बहुत ही इन्फ्लुएंशियल प्लेयर है न्यूकासल के लिए, इसलिए हमने इनको वाइस कैप्टनसी भी दी है। आपको ये गोल्स भले ही ना करके दे, असिस्ट ना करके दे, बट जब से ये Premier League में आया from Atletico Madrid, he has been consistently one of the best players in the Premier League. हमने उनको वाइस कैप्टनसी दी है इसलिए नहीं कि हमें लगता है नहीं कि न्यूकासल ये मैच जीतेगी, बट इसलिए कि उनका chance creation numbers, assist potential, passing, creativity, key passes, chances created, goals, assist, indirect direct set piece, हर चीज़ में इन्वॉल्वमेंट रहता है। और न्यूकासल का अटैक कुछ भी हो वो ट्रिपियर के थ्रू बिल्ड होकर जाता है, तो इसलिए आपकी टीम के लिए अच्छे सेफ ऑप्शन होंगे वाइस कैप्टनसी के लिए। आप चाहें तो बाकी ऑप्शंस को भी कंसिडर कर सकते हैं जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो हमने आर्सेनल के दो डिफेंडर लिए, हमारे नंबर वन चॉइस होंगे बेन वाइट, बहुत ही अच्छे फुल बैक हैं Premier League में जब से आए हैं ब्राइटन से आर्सेनल, इन्होंने अभी तक बहुत ही अच्छा खेला। हालांकि रिसेंट के दो मैचेस में थोड़े से एग्जॉस्टेड लगे हैं, but still he is one of the better full backs. Right back की तरह खेलते हैं जैसे कि ट्रिपियर खेलते हैं न्यूकासल में, आपको अच्छे पॉइंट्स देंगे। एंड अगर आर्सेनल क्लीन शीट रखती है तो डिसेंट चांस है कि उसमें बेन वाइट का भी अच्छा, अच्छा योगदान होगा। और हमारे दूसरे डिफेंडर है William Saliba, who is arguably इस Premier League के centre back of the season. बहुत ही अच्छे फॉर्म में, आपको पासिंग से बहुत अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, इनका हेडर का भी थ्रेट है। हमने फ्रेंड्स गैब्रियल को ड्रॉप किया क्योंकि उनके खेलने ना खेलने पे बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है, कभी भी रैंडमली बेंच हो जाते हैं। तो वहीं लेफ्ट बैक में भी थोड़े से इश्यूज हैं, टोमियासु खेलेंगे या याकूब किवियोर खेलेंगे, इसलिए हमें लगता है कि ये तीन डिफेंडर्स आपकी टीम के लिए सेफ पिक होंगे।
अगर हम मिडफील्ड की बात करें तो हमने ट्रिपल आर्सेनल मिडफील्ड लिए, तीन के तीनों मिडफील्डर्स आपको अलग अलग तरीके से पॉइंट्स देते हैं। हमारे नंबर वन चॉइस रहेंगे बुकायो साका, जो कि हमारे कैप्टन भी है। ट्रेडिशनली ये पेनल्टीज़ पे हैं, जब last last to last game में आर्सेनल को पेनल्टी मिली थी तो बुकायो साका ने पेनल्टी नहीं ली थी क्योंकि वो फील्ड पर नहीं था अगेंस्ट शेफील्ड यूनाइटेड, तो फैबियो वियरा ने पेनल्टी ली थी। बट हमने देखा है कि आर्सेनल ने रिसेंट कुछ वीक्स में पेनल्टीज गिफ्ट की हैं to someone like Odegaard, to someone like Kai Havertz, जिनका कॉन्फिडेंस वापस आया था उस पेनल्टी से, हालांकि वो अभी तक कॉन्फिडेंस फिर से दिखा नहीं है। तो who will be on penalties for Arsenal कहना थोड़ा मुश्किल है, but designated first penalty taker is definitely Saka, इससे हमने उनको कैप्टनसी दी है। साका फ्रेंड्स आपको रैंडमली टफ अवे गेम्स में out of nowhere goal score करके दे सकते हैं। केवल यही नहीं, आपके चांस क्रिएशन नंबर्स भी इनके बहुत अच्छे हैं, असिस्ट पोटेंशियल बहुत अच्छा रखते हैं, एंड ये एक सेफ रिलायबल कैप्टनसी ऑप्शन है आपके स्मॉल लीग टीम्स के लिए। आप ग्रैंड लीग में मार्टिन ओडेगार्ड जो कि हमारे सेकंड चॉइस होंगे, उनको भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। आप डेक्लन राइस को भी दे सकते हैं। मार्टिन ओडेगार्ड जहां आपको थोड़ा सा ज़्यादा अटैकिंग थ्रेट ऑफर करेंगे, थोड़े से ज़्यादा क्रिएटिविटी ऑफर करेंगे, सेट पीसेस लेंगे, तो वहीं डेक्लन राइस आपको बहुत ही अच्छे टैकल और इंटरसेप्शन के पॉइंट्स देंगे। हमें लगता है फ्रेंड्स कि आर्सेनल पोजीशन डोमिनेट करेगी, बट कितना डोमिनेट करेगी it would be tough to say, क्योंकि हमें लगता है कि इस मैच में Arsenal 55-45 sort of possession रखेगी एंड डेक्लन राइस ऐसा प्लेयर जो आपको टैकल, इंटरसेप्शन और पासिंग से ही बहुत ज़्यादा पॉइंट्स दे देगा। बेस पॉइंट्स में इनकी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है, काफ़ी अच्छा सीजन भी इनका जा रहा है, तो we don't have a problem अगर ग्रैंड लीग में इन्हें वाइस कैप्टनसी भी देते हैं, वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई करते हैं। और हमारे आखिरी चॉइस होंगे मिडफील्डर जोलिंटन फ्रॉम न्यूकासल। फ्रेंड्स ये थोड़े से हमारे पंट हैं, इंजरी से वापस आ रहे हैं, कितना मिनट्स लास्ट करेंगे हमें नहीं पता। आप चाहें तो इनकी जगह टीम में समवन लाइक मिगेल एल्मिरॉन को ले सकते हैं, जो अपने दिन पे किसी भी बैकलाइन को ट्रबल कर सकते हैं विद his pace. आप अगर चाहें तो शॉन लॉन्गस्टाफ को ले सकते हैं, जिनका गोल स्कोरिंग फॉर्म रिसेंट में बहुत अच्छा है। बट फ्रेंड्स इंजरी के पहले जोलिंटन न्यूकासल के लिए one of the most important player थे, इसलिए हम उनकी क्वालिटी को देख के उन पर गए हैं। अच्छा वर्क रेट भी देते तो आपको डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट्स भी दे सकते हैं और मिनट्स भी इनके फेयरली सिक्योर्ड हैं। ऑल्दो इंजरी से आए हैं, जल्दी सब्सिट्यूट हो सकते हैं, इनका मैच भी है, बट स्टिल चूंकि इनके स्क्वाड में काफ़ी इंजरी क्राइसिस है, टारगेट, मर्फी, मिली, ईसैक, बॉटमैन, कई सारे, एंड इवन एलियट एंडरसन तक इंजर्ड है, जो इनके नेचुरल लेफ्ट साइडेड मिडफील्डर थे। तो हमें लगता है कि ये fair amount of minute share करेंगे। और अगर हम फॉरवर्ड लाइन की बात करें तो हमने आर्सेनल के दो फॉरवर्ड्स गाब्रियल मार्टिनेली और एडी एनकेटिया को लिया है। एडी एनकेटिया भी हैट्रिक मार के आ रहे हैं, इनका कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई होगा एंड ये ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन बन सकते हैं। गैब्रियल जीसस छः सात गेम्स के लिए इंजर्ड है, तो एडी एनकेटिया एक्सपेक्टेड ही खेलेंगे। अगर फ्रेंड्स यहाँ पर हावर्ड्स को खिलाती है Arsenal as a false nine तो हम उन्हें बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करते हैं। आप अपनी टीम में फिर हावर्ड्स को ड्रॉप करके समवन लाइक एंथनी गॉर्डन को ले सकते हैं अपनी टीम में। But it is a very very close call between Martinelli and Gordon. आप अगर न्यूकासल को बैक कर रहे हैं तो आप गॉर्डन को लीजिए, आप आर्सेनल को बैक कर रहे हैं तो मार्टिनेली को लीजिए। अगर एनकेटिया नहीं खेलते, हावर्ड्स खेलते हैं तो आप मार्टिनेली और गॉर्डन दोनों को ले सकते हैं। और हमने दूसरा ऑप्शन लिया कैलम विल्सन, जो कि न्यूकासल से पेनल्टीज़ पर होंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। लास्ट मैच में दो गोल स्कोर किया था, एक पेनल्टी मारी थी, एक ओवरहेड किक भी मारी थी इन्होंने। तो ये न्यूकासल के लिए one of the most important goal scorer होंगे। सिंस ईसैक इंजर्ड है तो इन्हें काफ़ी ज़्यादा मिनट्स भी मिल सकते हैं खेलने के लिए।
तो फ्रेंड्स, ये था एक safe team, head to head team for small leagues for the Premier League match between Newcastle and Arsenal. अगर आपको ये प्रीव्यू पसंद है तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम आपसे मिलते हैं फिर से अगले प्रीव्यू में। तब तक के लिए thank you, stay safe and have a very good match.